Hello everyone, एक बार फिर से मैं आप सभी का सवगत करता हूँ मेरे जीतन ट्यूप चैनल पे तो हाजी दोस्तों इस बार की जो वेकेंसी आई है बहुती अच्छी गुड न्यूज है आपके लिए कि बहुती अच्छी वेकेंसी जो है आपकी UPNHM ने निकाली है दोस्तों हाजी UPNHM बढ़ती है आपकी जो नेशन हेल्थ मिशन की जो भढ़ती है राष्टिय स्वास्त मिशन की तो उसमें जो पोस्त हैं आपकी 17291 यान की बहुती ज़्यादा आपकी पोस्त देखने को मिली है 17291 पोस्त जो की दोस्तों हमारी याँपे स्टाफनर्स की लैब टेक् पार्मसिस्त की और साथ में दोस्तों एनम की जो पोस्त है आपकी इसमें देखने को मिलेगी जो टोटल पोस्त है वो आपकी 17291 यान की 17291 जो हो जाती है तो बाकी का दोस्तों मैं आगे चलूँँगा आपकी पीडिएफ में दिखाऊँगा कि कौन सी पोस्त किसली है बाक सब्सक्राइब कर सकते हैं यह नहीं कि सिर्फ यूपी की है वेकंसी है तो यूपी वाले ही करें सब्सक्राइब कर सकते हैं उस्तों आगे पीडिया से चलने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूँ अगर आप मेरे जीतन ट्यूब चैनल पर अभी पहली बार आए तो इस सब्सक्राइब कर लिजे साथ में एक बेल आइकन भी दिख रहा होगा आपको राइट सैड में उसकोई प्रेस कर दीजे आल नोट्फिकेशन पर करके ताकि ऐसी इंपोर्टेंट वीडियो नोट्फिकेशन आपको हमारी वेकंसी की अपडेट्स और इंफॉमेशन और डेल इस प्रेट में भी सेम चीज लिख रहे है कि यह जो रिक्रिटमेंट है दोस्तो यह कॉंट्रेक्च्च्वल वेकंसी जए एनम स्टाफ नर्स लैब टेक्नीशियर फार्मसिस्ट एलोपेथिक अंडर एनचम यूपी की आपकी क्या है आपकी कॉंट्रेक्च्च्च्च्च् पोरफेथिक अगर मैं बात करता हूँ तो आपके अल्हेड़ी यहाँ पर दे रखा है पोस्ति वाइज आपकी क्या स्टाफ नर्स की वाईस हैं इस वाइस हैं बाकी की फार्मसिस्ट की आपकी वेकंसीज दिख रही हैं आपको नेक्स्ट आपका एनम की दिख रही है बाकी कि और अगर vacancies की में बात करूं तो आपको यहां पे A&M और staff nurse की vacancies है, staff nurse SDV में यानि की high dependency unit उसमें भी आपको देखने को मिलती है, बाकि आपको unreserved और EWS, OBC, SC, ST, PW, BD की सारी की जानकारी आपको यहां पे देखने को मिल जाती है, ठीक है तो तो इस तरीके साप यहां पर directly जो है वो PDF के थुरू यहां पे vacancies को देख सकते हैं, बाकि DHS में staff nurse, lab technician, staff nurse, simple साथ में maternal health के लिए, community process के लिए, child health के लिए, बाकि का finance commission, बाकि सारी जानकारी आपको इस PDF में अल्लेडी दे रखिया है, आप इस PDF को दोस्तों मेरे से directly आप हमारे Instagram चैनल पे या Telegram चैनल के दोर करने वाली बात, कि reservation है जो दोस्तो, reservation जो है, आपको वो आपके जो UP के candidate है ना, जो कि domicile है, उनको यहां पे reservation मिलेगा, चीक है, तो domicile for उत्तरपरदेश, उनली उनको यहां पे क्या है, applicable जो reservation है, वो यहां पे उनको देखने को मिलेगा, बाकि का, जो candidate यहां पे UP से belong नही करते हैं, तो उनको का है, दोस्तो, किसमें आपको unreserved category candidate में, यहां पे आपका माना जाएगा, चीक है, यह सारे चीज़ में दे दी, तो सब भी candidate का है, इसको apply यहां पे कर सकते हैं, बाकी का दोस्तो, एक और चीज़ यहां पे लिखी है, only female candidate can apply for A&M position, यहां आपको देखने पोजिशन के लिए, male candidate apply कर सकते हैं, बाकी का documents के, अगर मैं बात करूँ, तो documents में आपको देखने को मिला है, कि relevant documents should be uploaded by candidate at the time of online submission, of application, जब आप form भरेंगे, तब आपको देखने को मिलेगा, बाकी जो candidate यहां पे OBC के हैं, उनको यहां पे category, OBC की है, EWS category है, उनको यहां पे claim benefit मिलेगा, जब आपका, जब आपका पास में certificate होगा, दोस्तो, EWS का और OBC का certificate होगा, तो जो कि आपको document verification के साथ में attach करना है, चिक है, और यह भी दे रखा है कि 1422 से पराना दोस्तों, यहां पे, जो वो है, आपका certificate वो नहीं होना चाहिए, बाकी का in case of female candidates के यहां पे बात क reservation, वो reservation में नहीं आएंगे, बाकी female dependent of freedom fighters हो गए, एक सर्विसमेन reservation quota होगा, वो यहां पे उतर प्रदेश वालों को applicable यहां पे दे रखा है, बाके दोस्तों, महत्पून जानकारी एक और, कि यहां पे दोस्तों, जो application form में वो start कब होंगे, तो application form जो है, 27.11.2022 से start हो चुके ह जो है, वो यहां पे submission, जो है last date वो देखने को होगी, बाकी कि यहां पे दे रखा है, अगर आपके पास में instructions आपको carefully पढ़ना है, और साथ में आपको जो mobile number है, और email आईडिया आपको same डालनी है, recruitment process के लिए, जब आपको कोई mail वगरा भेजा जाए, तो online application form भर रहा है, COVID experience है, तो वो भी आप यहां पे दे सकते हैं, बाकी दोस्तों आपके और भी यहां पे notifications, note आपके करके दे रखा है, वो आप यहां पे read out कर सकते हैं, चीक है, बाकी के दोस्तों यहां पे अगर मैं बात करूँ के qualify minimum marks आपके लिए यहां पे होने चाहिए, जो कि यहां पे CBT या general category के लिए होने चाहिए, OBC है, तो भी 30%, 30 marks जो है यहां पे होने चाहिए, अगर SCST है, तो minimum 24% marks यहां पे 100 out of होने चाहिए, चीक है, और COVID experience certificate भी आप लगा सकते हैं, तो यह भी आप यहां पे read out easily कर सकते हैं, तो जो भी है आपको मैंने बता दी, बाकी के दोस्तों यहां पे qualification category आपका criteria दे रखा है कि staff nurse है, तो उनके पास में क्या है, diploma होना चीए, साथ में JNM का diploma BSc nursing है, तो उनको किसी भी आपका institute से आपको BSc nursing का registration होना चीए, चीक है, online application form भरेंगे, तो age limit आपकी यहां पे 18-40 है, सभी में 18-40 age limit है, A&M के लिए certificate होना चीए, diploma होना चीए, उनके पास में किसी भी board का यहां पे चलेगा, pharmacist के लिए भी दोस्तों यहां पे diploma होना चीए, degree होगी तो चलेगा, lab technician के लिए भी यहां पे degree होने चीए, चीक है, या फिर intermediate 10-plus 2 science diploma आपका यहां पे होना चीए, बाकी का online application form के लिए instructions वगर आप यहां से भी और भी readout यहां कर सकते है, selection process यहां पे देख सकते है, test cities की बात करें, तो test cities आपको UP में ही major cities दो है, वो UP की ही देखने को आपको यहां पे major cities है, वो देखने को मिलेगी, बाकी है computer based test यानि की CBT आपका होगा, जिसमें दोस्तों यहां पे 2 घंटे का यहां पे exam होगा, एक ही sitting में 2 section होगे, 100 marks का आपके professional knowledge है, उसमें आपका होगा, तो बाकी next general aptitude reasoning और basic computer knowledge के साथ में आपके 100 MCQs होगे, बाकी बहुत ही एक और important चीज में दोस्तों आपको यहां पे बता देता हूँ, कि कोई भी negative marking दोस्तों यहां पे देखने को नहीं मिलती है, ठीक है, कोई भी negative marking यहां पे देखने को नहीं मिलेगी, बाकी की cut off मैंने आपको minimum marks आपके qualify के मैंने already आपको यहां पे बता देए, बाकी age limit भी बता दी, application fees आपको यहां पे दोस्तों यहां पे निल दे रखी है, application fees यहां पे निल आपको देखने को मिल रही है, ठीक है, तो application fees क्या है, निल होगी, बाकी को और भी आपका online form के instructions है, आप read out यहां से easily कर सकते हैं, ठीक है, documents के हिसाब से भी, documents के instructions यहां पे दिये गए है, photograph के भी दिये है, signature के दिये है, other certificates भी आप कितने के भी में है, तो सारी जानकारी दोस्तों आपको एक ही जगे आपको यहां पे देखने को मिलती है, ठीक है, तो यह थी दोस्तों यहां पे जानकारी जो कि मैंने आपको अपने YouTube चैनल के मादन से दे दी गई है, बाकी का दोस्तों एक और चीज में आपको लास्ट में बताना चाहूंगा, बाकी का एक और चीज लास्ट में दोस्तों यह बताना चाहूंगा, कि एतनी अच्छी जानकारी के जु यहाँ पर जो PDF है वो आपको यहाँ पर प्रदान कर दूँगा बाकी का दोस्तों मेरी जीतन ट्यूप से वीडियो से जुड़े रहने के लिए सस्क्राइब करकि बेल आइकन को दबाना ना भूलेगा बाकी दोस्तों मेरी वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद